Hello everyone, welcome back to my channel आज को नया सिखेंगे देखिए आज मैं आपको सिखाने वाला हूँ NCRA textbook chapter number 9 exercise 9.1 में sum number 1 सिखाने वाला हूँ आपके सामने ये sum दिया है और diagram भी आपको दिया होगा textbook में लेकिन diagram हम question को read करके बनाएंगे क्यों diagram बहुत ही important है ये chapter के लिए 20 meter long rope है उसके बाद देखिए which is tightly stretched and tight from a top of a vertical top of a vertical pole to the ground ये important underline कर लिया मैंने अब देखिए आगे देखिए find the height of a pole height of a pole हमें find करना है is the angle made by the rope with the ground level is 30 degree मतलब यहाँ पर ये हो रहा है कि angle of elevation काम आ रहा देखिए है है आपर तो आई ये diagram बनाना स्टार्ट करते हैं सबसे पहले देखिए यहाँ पर क्या है vertical pole है vertical pole यहाँ पर draw कर लेता हूँ उसके बाद information क्या दिया है देखिए 20 meter long rope दिया है जो tightly stretched and tight from top of a vertical pole मतलब ये top of a vertical pole है और कहाँ पर देखिए गया ये to the ground मतलब यहाँ पर गया है ठीक है और देखिए इसका जो measurement जो है वो कहें 20 meter है तो यहाँ पर मैं 20 meter लिख लेता हूँ clear हो गया उसके बाद देखिए यहाँ लिखा हुआ है देखिए यहाँ पर यहाँ पर नाम करन कर देते हैं यहाँ पर a यहाँ पर b और यहाँ पर c उसके बाद देखिए आप सोचोगे कि find करना क्या है यहाँ पर लिखा है find the height of the pole तो यहाँ पर question mark कर लेता हूँ और यह chapter में आपको देखिए जिस तरह साब को समझाने कोसिस कर रहा हूँ अगर आपने समझ लिया अग्या तो हर एक चीज़ joy. आपको दो चीज के धान रखना है दिया क्या है और find क्या करना है यहाँ पर जो दिया हुआ है देखिए यहाँ पर ac दिया हुआ है AC equal to 20 meter दिया है find क्या करना है देखिए आपको AB find करना है तो AB equal to question mark कर लिया है AC मतलब क्या है देखिए अगर आप यहाँ पे खड़े हो जाओ तो सामने वाला side क्या होगा opposite होगा AB जो है आपका opposite है और AC क्या होगा आपका 90 degree वाला सामने है तो hypotenious होगा तो आप यहाँ पर लिखोगे hypotenious लिखोगे अब बताव मुझे कि opposite और hypotenious दोनों को मिला कर trigonometric ratio में formula कौन सा होगा sine का formula होगा तो यहाँ पर लिखेंगे देखिए sine 30 degree equal to opposite opposite कौन सा देखिए AB है तो यहाँ पर मैं AB लिखता हूँ और opposite upon hypotenious होता है तो hypotenious किया है यहाँ पर A-C है तो यहाँ पर मैं C लिखता हो sine 30 का value आपको पता होगा 1 upon 2 होता है यहाँ पर लिख लिखेंगा AB का value हमें find करना है और A-C का value दिया हुआ है 20 तो यहाँ पर मैं 20 लिख लिखता हूँ clear हो गया अब 20 को इससे multiply करता हूँ 20 upon 2 हो जाएगा equal to AB हो जाएगा 210 जा 20 हो गया मतलब हमारा answer जो है AB equal to यहाँ पर 10 meter आ गया है मतलब कह सकता हूँ यहाँ पर the height of a vertical pole is 10 meter तो उम्मीद करता हूँ कि हर एक चीज आपको अच्छे तरह समझा पाया हूँ अगर कोई doubt हो तो प्लीज comment करें बताएगे वीडियो पसंद आया हो तो like करना भूले और जितना हो सके इस वीडियो को अपने दोस्तों के शेर कीजिए तो आपका अच्छा response रहा अगर तो इसका next sum भी में बहुत जल लेके आऊँगा तो मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए दुआ मयाद रखना अल्ला हाफिस